दोस्तों नमस्कार, welcome to GS FIGHTERS। दोस्तों टारगेट सीरीज़ को कंटिन्यू करते हुए आज हम लोग प्रैक्टिस सेट नंबर 25 को डिस्कस करेंगे। हम लोग उत्तर प्रदेश पुलिस एग्जाम के लिए GK और GS के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते हैं टारगेट सीरीज़ के अंतर्गत। और ये क्वेश्चंस न केवल उत्तर प्रदेश पुलिस एग्जाम के लिए, दिल्ली पुलिस एग्जाम के लिए और एनी अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स जहां पर GK और GS आपके सिलेबस का हिस्सा है, उन एग्जाम्स के लिए भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है ये टारगेट सीरीज़, क्योंकि हम यहाँ पर क्वेश्चन की फॉर्म में कुछ आंसर, क्वेश्चन आंसर तो देखते ही हैं, साथ में ही उस क्वेश्चन से रिलेटेड जितने भी महत्वपूर्ण पॉइंट बन सकते हों उनको भी हम डिस्कस करते हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं practice set number 25। But before going to start the video, अगर आपने GS FIGHTERS को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे रिक्वेस्ट है GS FIGHTERS को सब्सक्राइब कीजिए और अगर वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर करना। चलिए शुरू करते हैं प्रैक्टिस सेट नंबर 25। पहला प्रश्न है, आपको बताना है विश्व रक्तदान दिवस किस तिथि को मनाया जाता है, यानी वर्ल्ड ब्लड डोनेशन डे किस डेट को सेलिब्रेट किया जाता है। और आपके ऑप्शंस हैं 11 जुलाई, 17 जून, 1 मई या 14 जून। देखिए 11 जुलाई को हम मनाते हैं विश्व जनसंख्या दिवस, आपको पता होगा अच्छे से। ठीक है, 1 मई को विश्व श्रमिक दिवस मनाया जाता है और इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, यानी 14 जून को हम लोग विश्व रक्तदान दिवस सेलिब्रेट करते हैं। ठीक है, क्यों सेलिब्रेट करते हैं आइए जान लेते हैं। देखिए, रक्तदान को बढ़ावा देने के लिए और रक्तदाता का आभार व्यक्त करने के लिए, यानी जिसने ब्लड दिया है उसका आभार व्यक्त करने के लिए प्रतिवर्ष 14 जून को इस डे, इस दिवस को सेलिब्रेट किया जाता है, यानी विश्व रक्तदान दिवस को सेलिब्रेट किया जाता है। ठीक है, चलिए दूसरा प्रश्न है। दूसरा प्रश्न आपको बताना है निम्न में से कौन सा देश जी सेवन समूह का सदस्य नहीं है। आपको बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है और जी सेवन हाल ही में न्यूज़ में भी रहा है। जी सेवन, जी ट्वेंटी ये ऐसे ग्रुप हैं, यहाँ से प्रश्न बनने की संभावना रहती है। ठीक है, चलिए आपको बताना है जी सेवन का सदस्य कौन सा देश नहीं है। कनाडा, इटली, जापान या भारत। देखिए जी सेवन यानी ग्रुप ऑफ सेवन कंट्रीज़ का ये ग्रुप है और इसमें अपना भारत शामिल नहीं है। तो कौन-कौन से देश शामिल हैं चलिए देख लेते हैं हम लोग। देखिए हमने यहाँ पर एक डायग्राम रखा है आपके सामने। ये जो डार्क कलर दिख रहा है यानी जी सेवन के ये देश हैं। कौन-कौन से हैं? Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom यानी कि ब्रिटेन और यूएसए। ठीक है, ये सात देश हैं जी सेवन के सदस्य, यानी ग्रुप ऑफ सेवन में ये सात देश शामिल हैं। वर्ष 2014 से पहले रसिया भी इसका मेंबर हुआ करता था और जब रसिया इसका मेंबर था तो जी एट के नाम से इस ग्रुप को जाना जाता था।
और चूंकि 2014 में रसिया ने यूक्रेन से क्रीमिया का जो क्षेत्र है वो इलीगली तरीके से हथिया लिया, तो बाकी के ये जो कंट्रीज़ हैं इन्होंने डिसाइड किया कि हम रसिया को जी एट ग्रुप से बाहर कर देंगे, और उन्होंने ऐसा किया भी। रसिया को 2014 में जी एट ग्रुप से बाहर कर दिया। अब कौन सी कंट्री बची यहाँ पर? ये सेवन कंट्रीज़ बची थी, ठीक है, इसीलिए अब इसका नाम जी सेवन हो गया। ठीक, चलिए जी ट्वेंटी कंट्रीज़ देख लेना आप, इन सब के अलावा ये कंट्रीज़ भी शामिल हैं, साथ में है यूरोपियन यूनियन। ठीक है, यानी कि इंडिया जो है ना तो जी सेवन का सदस्य है ना ही जी एट का सदस्य था। ठीक, क्योंकि जी एट ही जी सेवन है इस वक्त, और इंडिया जी ट्वेंटी का सदस्य है। और आपको पता होगा कि जी ट्वेंटी की अध्यक्षता इस बार यानी कि 2023 में भारत कर रहा है। अब आप मुझे जी ट्वेंटी देश का जो समिट भारत कर रहा है उसकी जो थीम है आप वो मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बता सकते हो अगर आपको पता है तो, और अगर नहीं पता है तो रिसर्च कीजिए, उसके बाद बताइए, इससे आपका ज्ञान में बढ़ोतरी होगी ही। देखिए जी सेवन जो ग्रुप है वो सात देशों का ग्रुप है, हमने देख लिया इधर। ठीक है, इसकी स्थापना होती है 1975 में। ठीक, और जी सेवन दो हज़ार बाईस की जो अध्यक्षता की थी वो जर्मनी ने की थी। 2023 में जापान के हिरोशिमा में हुई है अभी अभी हाल ही में, और 2024 में इटली करेगा इसकी अध्यक्षता जी सेवन की। ठीक, चलिए, लेकिन इंडिया जो है जी सेवन का ऑब्जर्वर मेंबर है, ये भी ध्यान रखना, इंडिया को हर साल इनवाइट किया जाता है, ठीक है, जी सेवन में। और तीसरा प्रश्न देखिए, यहाँ पर क्रम गलत हो गया है, आप इसको तीसरा प्रश्न हमने लिखा ही नहीं है तो ये चौथा प्रश्न ही है। ठीक है, आप इसको चौथा प्रश्न ही समझिए। देखिए, संविधान की प्रस्तावना में कितने प्रकार की स्वतंत्रता का उल्लेख किया गया है? आपको एक बात बताऊं मैं, जो प्रियम्बल है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की जो प्रियम्बल है, आपको उंगलियों पर याद होनी चाहिए। प्रियम्बल में किस शब्द का मतलब क्या है ये भी आपको अच्छे से पता होना चाहिए। ठीक है, क्योंकि यहाँ से प्रश्न डायरेक्टली और इनडायरेक्टली बन जाता है हर एग्जाम में। ठीक, प्रस्तावना में कितने प्रकार की स्वतंत्रता का उल्लेख किया गया है? आपके ऑप्शंस तीन प्रकार, चार, पाँच या सात। देखिए, संविधान में, संविधान की जो उद्देशिका है उसमें पांच प्रकार की स्वतंत्रताओं का उल्लेख मिलता है। देखिए, हमने आपके सामने रखी है भारत के संविधान की उद्देशिका, और ये उद्देशिका शुरू होती है हम भारत के लोग से। अब हम इसके बारे में जो भी महत्वपूर्ण बिंदु हैं उनको डिस्कस कर लेते हैं। हम भारत के लोग, यानी कि जब संविधान अपनाया गया था तो ये शुरू होता है हम भारत के लोग, ठीक है, यानी यहाँ से शुरू होता है और ये ख़त्म होता है अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मर्पित करते हैं। इसका मतलब जब संविधान अपनाया गया है वो भारत के लोगों के द्वारा अपनाया गया है, ठीक है, ना कि किसी पर्सनल व्यक्ति के द्वारा।
अगला सेंटेंस है, भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न। बस यहीं रुक जाइए, अब इसका मतलब समझ लीजिए। देखिए, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न यानी कि इसका मतलब है भारत अब अपने आंतरिक और बाह्य निर्णय लेने के लिए स्वतंत्र है, वह किसी भी बाह्य शक्ति के अधीन नहीं है। ठीक है, चलिए, समाजवादी, इसका मतलब होता है उत्पादन और वितरण के साधनों का राष्ट्रीयकरण करना। आपने अक्सर देखा होगा जो सरकारें होती हैं, कोई सरकार होती है संसाधनों का राष्ट्रीयकरण करती है, कोई सरकार होती है संसाधनों का निजीकरण करती है। तो ये सब आता है समाजवादी एक देश के अंतर्गत। ठीक है, पंथ निरपेक्ष, पंथ निरपेक्ष का मतलब होता है कि अपने राज्य का कोई स्पेशल धर्म नहीं होगा, पंथ नहीं होगा और अपना जो राज्य है वो सभी धर्मों का समान संरक्षण करेगा। अभी आपको पता होगा हमारे पड़ोस में दो ऐसे राष्ट्र हैं, एक पाकिस्तान और एक बांग्लादेश, जो कि धार्मिक रूप से इस्लामिक देश हैं। लेकिन भारत ऐसा देश नहीं है, भारत एक लोकतंत्रात्मक गणराज्य है। लोकतंत्रात्मक गणराज्य का मतलब होता है कि यहाँ पर जनता ही शासन करेगी, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली। गणराज्य का मतलब होता है भारत का जो सर्वोच्च अधिकारी होता है, यानी कि जो हमारे राष्ट्रपति हैं, वो प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से जनता के द्वारा ही चुने जाएंगे। इसका मतलब ये होता है गणराज्य का। ठीक है, लोकतंत्रात्मक का मतलब जनता का शासन, पंथ निरपेक्ष का मतलब जो है राज्य का कोई भी धर्म नहीं होगा स्पेशल, अपना धर्म नहीं होगा और वह सभी धर्मों का समान संरक्षण करेगा। ठीक है, बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय। देखो, अक्सर प्रश्न पूछ लिया जाता है कि जो न्याय है यानी जस्टिस है वो तीन प्रकार का हमारे संविधान में दिया गया है। कौन-कौन से हैं? एक है सामाजिक, एक है राजनीतिक और एक है आर्थिक। ये ध्यान रखना, ये लिखे हुए हैं आपके सामने, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक, ये तीन प्रकार के न्याय का वर्णन किया गया है उद्देशिका में। ठीक है, अब आते हैं हम अपने प्रश्न के उत्तर पर। पांच प्रकार की स्वतंत्रता है, कौन-कौन सी? विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता। तो हमारे प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर जो है सी। ठीक है, यानी पांच प्रकार की स्वतंत्रता। मैं फिर बताता हूँ कौन-कौन सी है, आप देख रहे हो यहाँ पे। तो विचार की स्वतंत्रता, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता। ठीक है, और समता यानी समानता कितने प्रकार की है? दो प्रकार की। कौन-कौन सी? प्रतिष्ठा और अवसर की समानता। प्राप्त कराने के लिए उसके सब तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता को सुनिश्चित करने वाली बंधुता को बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी इस संविधान सभा में आज तारीख 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, कई बार ये प्रश्न और कई एग्जाम में ये पूछा गया है कि संविधान को किस तिथि को अपनाया गया था। 26 नवंबर उन्नीस को संविधान अपनाया गया था और इसी डेट को यानी 26 नवंबर को हम संविधान दिवस के रूप में मनाते हैं। ठीक है, तो ये उद्देशिका के बारे में कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट थे, आपको याद हो जाने चाहिए। देखिए संविधान की उद्देशिका, कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं, संविधान की उद्देशिका हुई, जैसे फंडामेंटल राइट हुए, डीपीएसपी हुए, ये आपको उंगलियों पर याद होने चाहिए। इनसे संबंधित आर्टिकल्स, संविधान में जो उद्देशिका है वो तो आपको हमेशा आपकी जुबान पर होनी चाहिए। ठीक है, चलिए पांचवा प्रश्न है, कौन सी नदी अरब सागर में अपना मुहाना बनाती है? अरब सागर, देखिए हम एक छोटा सा इधर अपना नक्शा बना लेते हैं भारत का, जैसे इस तरह से ये दक्षिण भारत का ये हो गया, ठीक है, इस तरह से। तो इधर है अरब सागर, अरेबियन सी, ठीक है, और इधर है बे ऑफ बंगाल। तो आपको बताना है ऐसी कौन सी नदी है जो अरब सागर में जाकर गिरती है या अरब सागर में जाकर अपना मुहाना बनाती है। कृष्णा रिवर, ताप्ती रिवर, गोदावरी या गंगा। और इस प्रश्न का सही उत्तर है option number B, Tapti river ऐसी है जो कि अरब सागर में जाकर अपना मुहाना बनाती है। अब आप देखिए, देखिए ये जो रिवर है जो हाईलाइट कर रखी है हमने ज़्यादा, यही है ताप्ती रिवर, और इसके जस्ट ऊपर है नर्मदा रिवर, यानी कि नर्मदा और ताप्ती भारत की दो प्रमुख ऐसी नदियां हैं जो वेस्ट फ्लोइंग रिवर हैं। वेस्ट मतलब पश्चिम की तरफ बहने वाली नदियां हैं इधर की तरफ, ठीक है, और ये अरब सागर में जाकर गिरती हैं। मैक्सिमम रिवर जो है भारत की वो है ईस्ट फ्लोइंग रिवर, यानी कि वो पूरब की दिशा में बहती हैं और बंगाल की खाड़ी में जाकर गिर जाती हैं मैक्सिमम रिवर, बट नर्मदा और ताप्ती पश्चिम की तरफ बहती हैं। ठीक है, ताप्ती रिवर जो है मध्य प्रदेश के जो है बैतूल जिले में मुल्तान से उत्पन्न होकर सतपुड़ा पर्वत प्रक्षेपों के मध्य से पश्चिम की ओर बहती है। महाराष्ट्र के खानदेश के पठार एवं सूरत के मैदान को पार करती है और गुजरात स्थित खंबात की खाड़ी में गिर जाती है। देखिए ये आप देख रहे हैं ना, देखिए अभी बताता हूँ मैं आपको, ये है कच्छ का रण और ये है काठियावाड़ और ये है शेष गुजरात, यानी कि काठियावाड़ और शेष गुजरात के बीच में ये देख रहे हैं ना खाई सी, यही है खंबात की खाड़ी, यहीं पर गिरती हैं नर्मदा और ताप्ती रिवर। भारत के कितने राज्यों की सीमा नेपाल से लगती है? कितने ऐसे राज्य हैं जिनकी सीमा नेपाल से लगती है? तीन राज्य, चार राज्य, पाँच या दो राज्य? देखो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, भारत के पांच ऐसे स्टेट हैं जिनकी सीमा बंगाल से लगती है। अब हम समझेंगे मैप के थ्रू। देखो हमने मैप आपको पिछली वीडियो में भी बताया था और हर वीडियो में मैक्सिमम बता ही देते हैं कि मैप की स्टडी कितनी इंपॉर्टेंट है। आप देखिए मैप को हल्के में ना लें प्लीज़, मैप की स्टडी आप हर रोज़ कीजिए, आप चाहें तो दस मिनट ही कीजिए, लेकिन मैप की स्टडी आप हर रोज़ कीजिए। आप देखोगे कि एक से डेढ़ महीने में आपका जो मैप वाला पोर्शन है वो इतना मजबूत हो जाएगा कि आपको दुनिया का नक्शा आपके दिमाग में छप जाएगा। और होना भी ऐसा चाहिए, आपको जैसे ही सवाल पढ़ो आपके दिमाग घूम जाना चाहिए कि ये कंट्री उस देश में है, उस उस बाउंड्री से उस देश के साथ बाउंड्री बनाती है और उसकी जो भी क्वालिटी होती है वो आपके दिमाग में आ जानी चाहिए। ठीक है, यानी कि दुनिया का मैप, भारत का मैप आपके दिमाग में छप जाना चाहिए।
ठीक है, हमारा जो प्रश्न है उसका उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, यानी नेपाल के साथ पांच ऐसे राज्य हैं जिनकी सीमा लगती है। देखिए, एक तो है उत्तराखंड, दूसरा अपना उत्तर प्रदेश, तीसरा बिहार, ठीक है, तीसरा है बिहार और चौथा है सिक्किम। और आप इधर देखोगे ये चिकन नेक इस टाइप से जो बना हुआ है पश्चिम बंगाल यहाँ पर, ठीक है, ये ऊपर की तरफ देखेंगे तो ये पश्चिम बंगाल भी नेपाल के साथ सीमा साझा करता है। तो कौन कितने स्टेट हो गए, वन टू थ्री फोर फाइव, यानी पांच ऐसे राज्य हो गए जो नेपाल के साथ सीमा बनाते हैं। चलिए सातवां प्रश्न है, संविधान की किस अनुसूची में मान्यता प्राप्त भाषाओं का उल्लेख मिलता है? यानी संविधान की वह अनुसूची बतानी है जिसमें कि मान्यता प्राप्त भाषाओं का उल्लेख किया गया है। और आपके ऑप्शंस छठवीं अनुसूची, सातवीं अनुसूची या फिर आठवीं या फिर नौवीं। देखो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, संविधान की आठवीं अनुसूची में संविधान में जो मान्यता प्राप्त भाषाएं हैं उनका उल्लेख किया गया है आठवीं अनुसूची में। ठीक है, चलिए इनको हम देख लेते हैं, सारी अनुसूचियों को एक मिनट लगेगी बस। देखो पहली अनुसूची में राज्य और संघ राज्य क्षेत्रों का नाम, उनका उनके बारे में वर्णन मिलता है पहली अनुसूची में। ठीक है, और जो दूसरी अनुसूची है उसके अंतर्गत राष्ट्रपति, राज्यपाल, लोकसभा अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, राज्यसभा के सभापति, उपसभापति, विधानसभा के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, विधान परिषद के सभापति, यानी ये सभी जो दे रखे हैं ना, इनका जो है वेतन और भत्तों से संबंधित प्रावधान किया गया है अनुसूची दो में। अनुसूची तीन में ये जो ऊपर ऊपर लिखित अधिकारी हैं इनका जो शपथ से संबंधित प्रावधान है वो अनुसूची तीन में किया गया है। इन्हीं का जो ऊपर लिखे उच्च अधिकारी है ना, इनका जो शपथ से रिलेटेड राष्ट्रपति को छोड़कर, क्योंकि राष्ट्रपति के लिए एक अलग आर्टिकल्स दे रखा है शपथ से संबंधित। ठीक है, चौथी अनुसूची में राज्यसभा में सीटों का आवंटन किस प्रकार होगा इसका उल्लेख किया गया है चौथी अनुसूची में। पांचवी अनुसूची में अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन और नियंत्रण से संबंधित प्रावधान किए गए हैं। ठीक है, और छठवीं अनुसूची है, हमारे नॉर्थ ईस्ट के चार राज्य हैं, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। इन राज्यों के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में उपबंध किया गया है छठवीं अनुसूची में। सातवीं अनुसूची में संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची का उल्लेख मिलता है। देखिए राज्य सूची जो होती है उसमें जो विषय दे रखे हैं उन पर विषय कानून बनाने का जो अधिकार है वो राज्य सरकार को है, और उसी प्रकार संघ सूची में जो विषय दिए गए हैं उन पर कानून बनाने का अधिकार केंद्र सरकार को है, और समवर्ती सूची में केंद्र और राज्य दोनों ही सरकारें कानून बना सकती हैं, लेकिन ज़्यादा प्रभावी रहेगा केंद्र का कानून। ठीक है, अब आप मुझे एक प्रश्न का जवाब दीजिए कि वह कौन सा देश है, वह कौन सा देश है जिससे हमने समवर्ती सूची का प्रावधान अपने संविधान में लिया है। चलिए मैं ही बताता हूँ। देखिए संविधान में समवर्ती सूची का प्रावधान हो या हो जो संसद की संयुक्त बैठक जो होती है वो, ये दोनों ही हमने ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिए हैं। ध्यान रखना, ऑस्ट्रेलिया के संविधान से संयुक्त बैठक का प्रावधान है और समवर्ती सूची का भी प्रावधान है। ठीक है, आठवीं अनुसूची में मान्यता प्राप्त भाषाओं का उल्लेख किया गया है और यही हमारे प्रश्न का सही जवाब है। हमारा प्रश्न क्या था? हमारा प्रश्न था कि संविधान में मान्यता प्राप्त भाषाओं का उल्लेख किस अनुसूची में किया गया है। तो हमारे इस प्रश्न का सही जवाब है आठवीं अनुसूची में मान्यता प्राप्त भाषाओं का उल्लेख किया गया है। देखिए, संविधान जब लागू हुआ था उस समय संविधान में थी आठ अनुसूचियां, बाकी की ये जो चार अनुसूचियां हैं इनको बाद में समय-समय पर संविधान में जोड़ा गया। जैसे नौवीं अनुसूची जोड़ी गई पहले संविधान संशोधन अधिनियम के माध्यम से वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन में, इसको याद रखना, और यह भूमि सुधार से संबंधित प्रावधान करती है। ठीक है, नौवीं अनुसूची। दसवीं अनुसूची जो है बावनवें संविधान संशोधन के माध्यम से इसको ऐड किया गया वर्ष उन्नीस सौ पिचासी में, और इसमें प्रावधान किया गया है कि दल बदल के आधार पर सांसद हो या राज्य का कोई विधायक हो, उसकी अयोग्यता से संबंधित प्रावधान किए गए हैं। यानी कि पहले देखो उन्नीस सौ पिचासी से पहले क्या होता था कि कोई भी विधायक है वो जीत कर आता है, जनता ने उसको जिताया और अपने फ़ायदे के लिए वो किसी अन्य पार्टी में जाकर मिल जाता है। तो ऐसी कंडीशन में क्या होता है, जनता के साथ होता है धोखा, क्योंकि जनता ने उस व्यक्ति पर, उस पार्टी पर विश्वास करके उसको जिताया, लेकिन वही व्यक्ति अब दूसरी पार्टी में चला गया, तो ये तो जनता के साथ धोखा हुआ ना। तो इसी दल बदल को रोकने के लिए क्या किया उसने, दल को बदल लिया। इसी दल बदल को रोकने के लिए जो है दसवीं अनुसूची ऐड की गई, ठीक है, बावनवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ पिचासी के द्वारा। ठीक, ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी जाती है तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा, और इसमें पंचायत को जो है संवैधानिक अधिकार दिया गया उन्नीस सौ बानवे में। उसी प्रकार बारहवीं अनुसूची जोड़ी जाती है, नगर पालिकाओं को एक संवैधानिक दर्जा दिया गया, उसके अधिकार और कर्तव्यों को उसमें डिफाइन किया गया। ठीक, तो इस प्रकार प्रेजेंट में बारह अनुसूचियां हैं संविधान के अंतर्गत। ठीक है, उम्मीद करता हूं आपको सेशन अच्छा लग रहा होगा, और अगर ऐसा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। आठवां प्रश्न है, कौन एक अफ्रीकी देश तंजानिया की राजधानी है? आपके ऑप्शंस डोडोमा, नैरोबी, अदिस अबाबा या मोगादिशु। देखिए इस प्रश्न का जो उत्तर है option number one is the correct answer. Dodoma जो है वो अफ्रीकी देश तंजानिया की राजधानी है। अभी तंजानिया न्यूज़ में रहा था, क्योंकि तंजानिया से हमने क्यों रहा था, अच्छा इस प्रश्न का जवाब आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, तंजानिया हाल ही में न्यूज़ में क्यों रहा था? देखो ये अफ्रीकी कॉन्टिनेंट है, ये है तंजानिया। ठीक, हमने यहाँ से कुछ मंगाया है, कुछ मतलब कुछ जानवर वगैरह ऐसा कुछ लाया गया है वहाँ से, तंजानिया से। अब आप कमेंट सेक्शन में बताइए ऐसे कौन से जानवर हमने यहाँ से मंगाए हैं। चलिए मैंने आपको हिंट भी दे दिया।
नौवां प्रश्न है, विश्व की सबसे लंबी नदी का उद्गम हुआ है। यानी कि जो विश्व की सबसे लंबी नदी है, पहले तो ये पता होना चाहिए कि विश्व की सबसे लंबी नदी है कौन सी, उसके बाद ये पता होना चाहिए कि वो किस कॉन्टिनेंट में है, उसके बाद ये पता होना चाहिए कि वो कहाँ से उद्गमित हुई है, यानी कहाँ से निकलती है। हमारे प्रश्न का जो सही जवाब होगा वो है विक्टोरिया लेक, जो विश्व की सबसे लंबी नदी है, जिसका नाम है नील नदी। जो नील नदी है विश्व की सबसे लंबी नदी है, उसका जो उद्गम है यानी जो निकलती है वो विक्टोरिया झील से निकलती है। अब चलिए हम इसको मैप में देख लेते हैं। देखिए मैप के बिना आपका एग्जाम अधूरा होगा, हंड्रेड परसेंट बोल रहा हूँ मैं। मैप की स्टडी आप हर रोज़ कीजिए, दस मिनट ही कीजिए, लेकिन हर रोज़ कीजिए, ठीक है। देखो विक्टोरिया झील जो है केन्या, युगांडा और तंजानिया। अब आइए मैप में देखिए, ये है तंजानिया, ये है केन्या, और ये देख रहे हैं पिंक कलर में ये है युगांडा, और जो बीच में आप देख रहे हैं यही है विक्टोरिया झील, ठीक है, ये वाली यही है विक्टोरिया झील, और यहीं से निकलती है, एक सेकेंड, यहीं से निकलती है जो नील रिवर जो है, इस तरह से आप देख रहे होंगे ना, इस तरह से ये ये नील रिवर जो है विश्व की सबसे लंबी नदी है, सबसे लंबी नदी है। और विश्व की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? अमेजन नदी। देखो सबसे लंबी मतलब लंबाई में अमेजन जो है सबसे बड़ी है, ये है जल बहाव के दृष्टिकोण से, और ये दक्षिण अमेरिकी महाद्वीप में ब्राजील की एक प्रमुख नदी है। ध्यान रखना, अमेजन रिवर जो है, जो कि विश्व की सबसे बड़ी नदी है, वो अमेजन नदी है और ब्राजील की जो मुख्य नदी है ये ब्राजील में बहती है। बट हमारे प्रश्न का सही जवाब है विक्टोरिया लेक से निकलती है जो नील रिवर है, नील नदी जो है, जो कि विश्व की सबसे लंबी नदी है। कंफ्यूजन मत होना, विश्व की सबसे लंबी नदी नील नदी है, विश्व की सबसे बड़ी नदी अमेजन नदी है, ठीक है। चलिए दसवां प्रश्न है, आपको बताना है फूलों का अध्ययन क्या कहलाता है। फूलों का अध्ययन, स्टडी ऑफ फ्लावर्स क्या कहलाती है? देखो एंथोलॉजी, पोमोलॉजी, ऑर्निथोलॉजी या mycology, and anthology is the right answer. फूलों का अध्ययन एंथोलॉजी कहलाता है, ठीक है। देखिए हमने कुछ और यहाँ पे ऑप्शंस जो थे हमारे उनके भी लिखे हैं, जैसे पोमोलॉजी फलों का अध्ययन कहलाता है, ऑर्निथोलॉजी पक्षियों का अध्ययन कहलाता है, माइकोलॉजी कवकों का अध्ययन, और एंटोमोलॉजी कीटों का अध्ययन, और एपीकल्चर मधुमक्खी, इसको सही कर लेना, ये मधुमक्खी पालन का अध्ययन कहलाता है एपीकल्चर। ग्यारहवां प्रश्न है, आपको बताना है भारतीय अंतरिक्ष एजेंसी यानी इसरो के द्वारा चंद्रयान थ्री को किस डेट को लॉन्च किया गया। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, चंद्रयान थ्री से प्रश्न बनेगा किसी ना किसी एग्जाम में, एक नहीं कई बार बनेगा, ठीक है। चंद्रयान थ्री जो है हमारा, चंद्रयान थ्री जो है उसको किस डेट को लॉन्च किया गया? आपके ऑप्शंस 10 जुलाई, 14 जुलाई, 21 जुलाई या 2 अगस्त। और इस प्रश्न का सही जवाब है 14 जुलाई को चंद्रयान थ्री को लॉन्च किया गया, ठीक।
चलिए डिटेल है थोड़ी सी और महत्वपूर्ण भी है। सबसे पहली चीज़ आप याद रखना, चंद्रयान थ्री को आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा अंतरिक्ष स्टेशन से लॉन्च किया गया। आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा अंतरिक्ष स्टेशन से चौदह जुलाई को, ठीक, ये चीज़ याद रखना एक तो। और याद रखना सबसे महत्वपूर्ण चीज़, L V M three M four rocket के माध्यम से इसको लॉन्च किया गया, इसको भी याद रखना, ये भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ठीक है। और क्या याद रखेंगे आप, और याद रखिए आप इसको चंद्रयान थ्री, हाँ, इसमें जो विक्रम नाम का एक लैंडर है और प्रज्ञान नाम का जो रोवर है। जैसे चंद्रयान टू जो हमारा असफल हुआ था वर्ष 2019 में, उनके नाम को ही इसमें रखा गया है। उसमें भी जो लैंडर था वो भी विक्रम था और इसमें जो रोवर है उसका नाम प्रज्ञान है, उसका भी नाम प्रज्ञान था, ठीक है। इस चीज़ को आप याद रखना। चलिए बारहवां प्रश्न है, हाल ही में जारी एडीआर रिपोर्ट, हाल ही में जारी एडीआर रिपोर्ट के अनुसार सर्वाधिक अरबपति किस राज्य में हैं? देखिए यहाँ पर क्वेश्चन में थोड़ा सा मॉडिफिकेशन हम करना चाहेंगे, ये टाइपिंग मिस्टेक हुई है हमसे। इसका मतलब है एडीआर रिपोर्ट के अनुसार सर्वाधिक जो अरबपति विधायक हैं, यहाँ पर आप विधायक ऐड कर लीजिए, सर, सर्वाधिक अरबपति विधायक जो हैं किस राज्य में हैं? महाराष्ट्र में, पश्चिम बंगाल में, कर्नाटक में या तमिलनाडु में? और इस प्रश्न का सही जवाब है कर्नाटक। सबसे ज़्यादा जो अरबपति विधायक हैं वो कर्नाटक स्टेट में हैं। चलिए जान लेते हैं कितने हैं और क्या है। कर्नाटक के जो चौदह प्रतिशत विधायक हैं जो कि अरबपतियों की श्रेणी में आते हैं और इनकी जो राज्य में विधायकों की जो औसत संपत्ति है ना वो चौंसठ दशमलव तीन करोड़ है, ठीक है। एडीआर क्या है? एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स, ये एक एनजीओ है, इसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में हुई थी और इसका जो पर्पज़ है ब्रिंगिंग डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स, यानी कि लोकतांत्रिक सुधार करना इसका उद्देश्य है। Through political and electoral advocacy, यानी पॉलिटिकल और इलेक्टोरल एडवोकेसी के माध्यम से जो लोकतांत्रिक व्यवस्था है हमारी उसमें सुधार करना इसका प्रमुख उद्देश्य है। और इसका हेडक्वार्टर आपको न्यू दिल्ली में मिल जाएगा, इसका एडीआर का, एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म का। तेरहवां प्रश्न है, केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड का चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? आपके ऑप्शंस संजय कुमार अग्रवाल, भारत सिंह, मन मोहन राम चौहान, विनीत कुमार। यानी सीबीआईसी का जो चेयरमैन है किसे नियुक्त किया गया है? और इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर वन, जो है संजय कुमार अग्रवाल को सीबीआईसी का चेयरमैन नियुक्त किया गया है। देखिए जो संजय कुमार अग्रवाल हैं वो आईआरएस के अधिकारी हैं, ठीक है। केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड यानी कि सीबीआईसी का उन्हें हाल ही में चेयरमैन नियुक्त किया गया है। और ये जो सीबीआईसी है ये वित्त मंत्रालय के अंतर्गत कार्य करता है और वित्त मंत्रालय में भी भारत सरकार का राजस्व विभाग का एक हिस्सा है, ठीक है। चलिए चौदहवां प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य के द्वारा गृह लक्ष्मी गृह लक्ष्मी योजना की शुरुआत की गई है? आपके ऑप्शंस हैं तमिलनाडु के द्वारा, तेलंगाना के द्वारा, मध्य प्रदेश के द्वारा या पश्चिम बंगाल के द्वारा। देखिए, गृह लक्ष्मी जो योजना है हाल ही में शुरू की है तेलंगाना स्टेट के द्वारा। ठीक, चलिए जान लेते हैं आखिर है क्या गृह लक्ष्मी योजना। देखो, ये जो योजना है तेलंगाना सरकार के द्वारा लाई गई है गृह लक्ष्मी योजना, और इसमें एससी, एसटी और बीसी यानी बैकवर्ड जो कास्ट हैं उन समुदायों की महिलाओं के लिए एक वित्तीय सहायता कार्यक्रम है ताकि उन्हें घर निर्माण करने में सहायता मिल सके। इस योजना के तहत प्रत्येक लाभार्थी को एक ही बार की सहायता राशि जो है 3 लाख रुपए प्रदान की जाएगी। यानी कि एससी, एसटी और बीसी की महिलाओं के लिए घर के निर्माण के लिए, उसमें सुधार करने के लिए उनको 3 लाख रुपए की धनराशि एक मुश्त प्रदान की जाएगी। ठीक है, गृह लक्ष्मी योजना के तहत। चलिए पंद्रहवां प्रश्न है और इस टेस्ट सीरीज का 25वीं जो टेस्ट प्रैक्टिस सेट है इसका अंतिम प्रश्न ये है, अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत देश भर में कितने रेलवे स्टेशंस का आधुनिकीकरण किया जाएगा? अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत कितने ऐसे स्टेशंस हैं जिनका जो है मॉडर्नाइजेशन किया जाएगा, आधुनिकीकरण? 450 स्टेशंस, 355, 508 या 568। देखिए, इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, 508 ऐसे जो है रेलवे स्टेशंस हैं जिनका अमृत योजना के तहत डिजिटाइजेशन यानी आधुनिकीकरण, मॉडर्नाइजेशन किया जाएगा। ठीक है, चलिए ये रही इस प्रश्न की डिटेल। और इसमें जो है स्टेट्स हैं यूपी और राजस्थान के 55-55 स्टेशन शामिल हैं, बिहार के 49, महाराष्ट्र के 44, एमपी के 34। बाकी के आप देख लीजिए किस आपका जो भी स्टेट है उसके देख लीजिए कितने स्टेट जो है सॉरी रेलवे स्टेशन आप में इस योजना में शामिल हैं। याद रखना, अमृत भारत स्टेशन योजना जो है रेलों का जो स्टेशंस हैं उनका आधुनिकीकरण करने से रिलेटेड है और 508 रेलवे स्टेशंस को विश्व स्तरीय स्टेशंस के रूप में विकसित किया जाएगा इस योजना के तहत। तो चलिए प्रैक्टिस सेट नंबर 25 यहाँ पर ख़त्म होता है। अगर आपने अभी तक GS FIGHTERS को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे रिक्वेस्ट है GS FIGHTERS को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो अच्छा लगा है तो एक लाइक और शेयर भी करना वीडियो को। PDF आपको मिल जाएगी, ईजिली एक्सेस हो जाएगी क्योंकि हमने टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। आप वहां पर जाकर क्लिक कीजिए, टेलीग्राम पर पहुंच जाएंगे, चैनल को ज्वाइन कीजिए और वहां से प्रत्येक टेस्ट की PDF आप निःशुल्क पाइए। ठीक है, तो चलिए फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much.